श्री गणेशाय नमः, परम गुरु देवेभ्यो नमः माता पिता चरण कमलेभ्यो नमः। प्रिय बंधुओं, जब हमें स्वप्न में मृत प्राणी दिखाई देने लगे और वो भी विशेष करके जब हमारे पूर्वज यदि हमें स्वप्न में दिखाई दे रहे हों तो हमें ये समझ लेना चाहिए कि हमें कि हमें हमारे पूर्वज श्राद्ध करने का संकेत दे रहे हैं। यदि अभी तक आपने चैनल की सदस्यता नहीं ली हो तो बेल आइकन का जो बटन है, वो दबाकर चैनल की सदस्यता लें, ताकि आपको ऐसे और दूसरे ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त हो सकें। अब हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं श्राद्ध के संबंध में तो थोड़ा सा हम ये भी बता दें कि श्राद्ध में विशेषकर किन किन वस्तुओं किन किन पदार्थों का महत्व बहुत ज़्यादा है। तो हो सके तो श्राद्ध में सदैव इंगुदी, यानी इसको बोलचाल की भाषा में गोंदी भी कहते हैं। बेर के फल, आंवला और वे सारे सभी फल जो हमें खाने में अच्छे लगते हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए पुष्टिवर्धक होते हैं, जो स्वास्थ्यवर्धक होते हैं, वे सारे फल हमें श्राद्ध में लेना चाहिए। परंतु कहीं-कहीं ऐसा आया है कि जो केले का फल होता है उसे श्राद्ध में नहीं लेना चाहिए। साथ में वे सारे पकवान जो हमें खाने में सुंदर लगते हैं, ऐसे पकवान बना करके और हमें चाहिए कि हम अपने पितरों को भोग लगाएँ। वर्णन तो ऐसा भी मिलता है कि जब भी हम श्राद्ध करें तो श्राद्ध काल में सदैव हमें अपने पितरों के निमित्त तीन पिंड अवश्य देना चाहिए। पितरों के लिए तर्पण भी करना चाहिए। तो तर्पण हमने बताया पहले के भागों में कि हमें पितृ तीर्थ जो हमारे हाथ में होता है, हमारे हाथ में स्थित पितृ तीर्थ के द्वारा ही हमें अपने पितरों के लिए तर्पण करना चाहिए। यदि हम अपने पूर्वजों के निमित्त श्राद्ध नहीं करते हैं तो बड़ा दोष लगता है।
अब क्या दोष लगता है? जब पितृ नाराज़ होते हैं तो परिवार में अनेक अनेक प्रकार के विग्रह उत्पन्न हो जाते हैं। घर में बीमारियाँ वास कर लेती है, आमदनी के साधन रुकते हैं। तो जहाँ तक हो सके यथासंभव समय समय पर हमें अपने पितरों के निमित्त श्राद्ध करते रहना चाहिए और जब हमारे ऊपर पितृ प्रसन्न होते हैं तो नाना प्रकार की धन संपत्ति हमारे घर में बढ़ती है। जिनके ऊपर पितृ प्रसन्न होते हैं, उनके यहाँ पारिवारिक वंशवेल कभी रुकती नहीं है। उनके यहाँ सुंदर संतान उत्पन्न होती है। घर में नाना प्रकार के ऐश्वर्य बढ़ते रहते हैं। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी अगले भाग में नए विषय के साथ में उपस्थित होंगे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।